The audience will be saturated कि उनको पैटर्न समझ आने लगेगा कि कौन सी चीज़ कब आ रही है, कैसे आ रही है और किस तरह से दिखाई जा रही है। एंड प्राइम मिनिस्टर का रोल बताओ कौन प्ले कर रहे हैं, गेस कर लो तो मैं मान जाऊँगा। अगर मेरे पास इतना कोई ऑफर लेके आ जाता है कि सर अपन एक पिक्चर बनाने वाले हैं जिसके अंदर आपने जो बहुत ही major game changing decision for the country लिया था, जिस अब वहां पे मैनिपुलेशन आ जाती है, वहां पे प्रोपेगेंडा आ जाता है, वहां पे यूं लगता है कि यार। नमस्कार दोस्तों, मैं आ गया हूँ जितना जल्दी हो सकता था उतना जल्दी article 370 देखने के बाद आप लोगों के सामने उसके बारे में बात करने के लिए, क्योंकि मुझे लगता है कि it's about time I start telling my opinions about such films also, because हो गया ना अभी कब तक ऐसा पीछे पीछे भागेंगे। बात करने को तो होती ही है, अपने दोस्तों से तो बात करता ही हूँ, तो तुमसे भी कर लेता हूँ थोड़ी बहुत बातें। डिस्क्लेमर ये बता देता हूँ कि जब मेकर्स ही ये बोल रहे हैं कि ये फैक्ट और फिक्शन को मिक्स करके एक फैक्ट पे बेस्ड एक फिक्शनल पिक्चर है, तो मैं कौन होता हूँ ये बोलने वाला कि ये पिक्चर सब कुछ असली चीज़ें दिखा रही है। बट बहुत सारी चीज़ें हैं बात करने के लिए। मैं हूँ डॉक्टर यादव, ये है honest feelings. Let's start the video in 3 in 2 in 1। Article 370 जो है, article 370 के ऊपर बेस्ड पिक्चर है। article 370 क्या है, क्यों है, वो गूगल करके पढ़ना, क्योंकि सबको ऑलमोस्ट पता है और जिसको नहीं पता है उसको शायद पिक्चर देख के भी आइडिया लग जाएगा कि रफली क्या है। But this film is based on abrogation of article 370, यानी 370 को वापस ले लिया जाए और, अ, Kashmir को बेसिकली स्पेशल स्टेटस की जगह एक यूनियन टेरिटरी घोषित कर दिया गया। अभी रिसेंटली हुआ था और अभी आने वाले लोकसभा इलेक्शंस और इलेक्शन से जस्ट पहले इस तरह की कोई पिक्चर रिलीज होना तो बहुत बड़ी बात होती है, and everybody is talking about it. सब लोग बस ये सोच रहे हैं कि क्या ये प्रोपेगेंडा है कि नहीं है। बेसिकली हिस्ट्री में कोई इवेंट हुआ है उसके बारे में अगर बात की जा रही है तो ज़रूरी नहीं कि वो प्रोपेगेंडा हो, मेरा ओपिनियन ये है, ठीक है। बट इलेक्शन से जस्ट पहले अगर पिक्चर को रिलीज किया जाए, वो भी jio स्टूडियोज द्वारा, अ, फंडेड, अ, तो थोड़ा बहुत ऐसे शक होता है कि क्या ये पिक्चर सच में मतलब ऐसा प्रोपागेंडा तो नहीं है, क्या ये पिक्चर सच में एक्ट्स को या फिर हमारी जो करंट प्रेजेंट गवर्नमेंट है उसकी इमेज को और अच्छा करने के लिए तो नहीं बनाया जा रहा है। अगर ये बनाया जा रहा है और इलेक्शन आने वाले हैं और अगर मेरी पार्टी है और इलेक्शन आने वाले हैं तो मैं क्यों नहीं बनाऊंगा ऐसा कुछ। अगर मेरे पास इतना कोई ऑफर लेके आ जाता है कि सर अपन एक पिक्चर बनाने वाले हैं जिसके अंदर आपने जो बहुत ही major game changing decision for the country लिया था, जिसके यूनानिमसली सब लोग फेवर में थे, किसी को भी कुछ ऐसा नहीं लग रहा था कि यार ये गलत है। Article 370 is one of them which everybody wanted वाला चीज़ है कि हाँ चल किया किसने भी हो उससे मतलब नहीं पड़ता, पर हमें चाहिए, हमें इसको हटाओ, इसको करो कैसे भी कुछ फिगर आउट करके। And the government who did it, ये अगर ऐसा कर देते हैं और इसके बारे में अगर ये पिक्चर बनाना चाहते हैं तो मुझे हर्ज नज़र नहीं आ रहा, मतलब मुझे इसमें फ्लॉ नज़र नहीं आ रहा। दो फैक्ट्स को मोल्ड करके और उस पिक्चर के अंदर अपनी इमेज को ज़्यादा ही अच्छा दिखाना और बाकी चीज़ों को, बुरी चीज़ों को ना दिखाना, वो थोड़ा सा गलत लगता है। बट वो अब वहाँ पे मैनिपुलेशन आ जाती है, वहाँ पे प्रोपेगेंडा आ जाता है, वहाँ पे यूँ लगता है कि यार cinema का काम ये तो नहीं था, cinema का काम तो ये था कि बिल्कुल जो चीज़ जैसी है वैसी दिखाना उनका काम था। अगर बड़ा चढ़ा के भी अगर दिखा रहे हैं तो झूठ चीज़ों को दिखाना तो काम नहीं था। थोड़ा सा ऑनेस्टी के साथ अगर दिखाएगा तो इंटेग्रिटी भी बनी रहती है मेकर की और उस सब की। अब इस पिक्चर के अंदर क्या किया है क्या नहीं किया है वो तो मेकर्स ने खुद ही बोल दिया कि हमने कुछ फिक्शन डाला है, कुछ फैक्ट्स डाले हैं। तो अब वो फिक्शन अगर आप उस पर उंगली उठाओगे कि ये चीज़ गलत है भाई जो भी पिक्चर के अंदर है, तो वो बोलेगा कि हमने तो फिक्शन नहीं दिखाया, हमने तो ड्रामा ऐड करने के लिए ये चीज़ दिखा दी, तो फिर तुम्हारा कोई बात का कोई मतलब नहीं रह जाता है जब पिक्चर में उस तरह का डिस्क्लेमर डाल दिया। Plus the credibility of the film also बहुत सारी लूज हो जाती है जब आप उस तरह का डिस्क्लेमर डालते हो। मजाक लगता है जब आप बिल्कुल एकदम हमारे करंट प्राइम मिनिस्टर जैसे दिखने वाले मेकअप कर रहे हो एंड उनके जितने भी एसोसिएट्स हैं या फिर प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में जितने भी लोग हैं उन सबको आप उस तरह से दिखा रहे हो, खासकर उनके बहुत क्लोज एसोसिएट को भी बिल्कुल एकदम ही वैसे दिखा रहे हो जैसे कि वही इंसान है और उनकी स्पीचेस में से स्पीचेस में से बहुत सारी चीज़ें उठा रहे हो।
आप क्या बात कर रहे हैं? मतलब आप पीओके और अक्साई चीन को भारत देश का हिस्सा नहीं मानते? क्या बात कर रहे हैं आप?
तो ये बात तो ऑब्वियसली ऑब्वियस है कि 70 टू 80 परसेंट तो इन्होंने बिल्कुल एग्जैक्टली फैक्ट्स के ऊपर पिक्चर बनाई है। तो मेरे को पर्सनली, जो मेरा पर्सनल ओपिनियन है, I don't really care, I just wanted a good cinema. I wanted I wanted कि मेरे को एक बहुत ही अच्छी एंटरटेनिंग पिक्चर देखने को मिले, जो कि ये फिल्म है। While I am sitting there मैं देख रहा हूँ जो चीज़ें हो रही हैं एंड मैं उन चीज़ों को देखते हुए बस मेरे को बस कमी सिर्फ इस पिक्चर में ये लग रही है कि यार ये तो नहीं हो सकता, ऐसे कैसे हो सकता है। तो वो जो ये तो नहीं हो सकता, ऐसे कैसे हो सकता है, दैट इज फिक्शन मेरे हिसाब से। बाकी की सारी चीज़ें ये तो हुआ ही होगा, ये तो हुआ ही होगा, which is believable, which can happen in our system, which can be, which which were palpable. Like I could see कि हाँ इस तरह के डिसीजन तो लिए जा सकते हैं, इस तरह के तो मतलब बहुत अच्छा था, ठीक है। और एक बहुत ही अजीब सा चीज़ लगा मुझे, प्राइम मिनिस्टर जो है most of the time he is quiet in the film, which surprisingly didn't feel odd to me. मैंने कहा कि यार प्राइम मिनिस्टर का जैसा जो भी जो भी इसके अंदर दिखाया portrayal, minimum words maximum work जैसा पोर्ट्रेयल दिखाया गया है। A lot of the work is done by the people who are working for him, और आई थिंक ऐसा ही होना चाहिए अगर मैं कल को किसी बड़ी उसमें हूँ तो। ये पिक्चर्स article 370 की पूरी की पूरी ड्यूरेशन जो भी जितना भी हमने सहा है, देखा है, Kashmir ने जो भी सहा है, उसके बीच में जो भी पॉलिटिकल टेंशन्स वगैरह हुई हैं या फिर जो भी वॉर लाइक सिचुएशन हुई है, जितने भी हमारे, अ, जवानों ने जानें खोई हैं अपनी, वो सारा का सारा like all of it is there in this film. There are so many things, like names obviously have been changed of some officials जिनके असली नाम नहीं बताए गए, but जिन जिनके बताए गए हैं वो एक्चुअल इवेंट्स हैं, एक्चुअल फुटेजेस उसमें दिखा रखी हैं। शुरू के अंदर, शुरू में तो बहुत सारे सीक्वेंसेस ऐसे हैं जिसके अंदर एक्चुअल बिल्कुल एकदम जो न्यूज़ में टेलीकास्ट की गई थी Kashmir से, जो वीडियोस थी वो सारी दिखा रखी है। वो मुझे बहुत अच्छा लगा। Like the film doesn't like, आप जब देख रहे होते हो पिक्चर प्रोपागेंडा की तरह फील नहीं होती है। Picture is not trying to mold your perspective और your mindset in a certain way. Picture is just trying to tell a story which is very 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 commendable. बहुत अच्छी डायरेक्शन, बहुत अच्छा सिनेमेटोग्राफी, बहुत अच्छा म्यूजिक, बहुत अच्छी एक्टिंग परफॉर्मेंसेस, खासकर Yami Gautam as Zooni is playing like बहुत ज़बरदस्त वर्क किया है उन्होंने। I think it was a female led film backed up by the prime minister and prime minister का रोल बताओ कौन प्ले कर रहे हैं। गेस कर लो तो मैं मान जाऊँगा। रामायण देखिए जो दूरदर्शन पे आती थी, उसमें जो राम का रोल प्ले कर रहे थे अरुण गोविल जी, वो हैं। अब उन्होंने ऑब्वियसली मिनिमम वर्ड्स उनके मुँह से निकले हैं but the makeup the getup Pulwama attacks के बाद जो श्रद्धांजलि देने के लिए जब गए थे प्राइम मिनिस्टर तो वो वाले जो पूरे सीक्वेंसेस हैं that is also very very like बिल्कुल एकदम एक्यूरेटली शोन जैसा अगर रियल रियल लाइफ में था वो ही रियल लाइफ में दिखाया गया। फिर उसके बाद ये बोल रहे हैं कि भाई फिक्शन है। और प्लस देखो first half is very action packed बहुत सारा एक्शन है। उरी आपने देखी है, वो आदित्य धर उसमें डायरेक्टर थे और इसके अंदर राइटर हैं। इसके डायरेक्टर जो है वो आदित्य जाम्बले हैं, जो कि two times national award winner I think dialogues भी बहुत अच्छी तरह से लिखे गए। There is a there is a scene जिसमें यामी गौतम एक पूरा एक या डेढ़ मिनट तक बोलती हैं। भाई साहब, वो वन टेक सीक्वेंस है and I swear to God that performance will move you to tears उसमें जो भी बातें बोली गई हैं, जैसे भी बोली गई हैं, सच और झूठ की बात नहीं कर रहा। That is a very emotional scene that is a very stretched out, elongated, emotional scene. I absolutely loved Yami Gautam का performance in this film.
बार हर बार हर बार we have a breakthrough somehow you're always there to just screw it up for us.
उसकी करियर बेस्ट है। यामी गौतम की करियर बेस्ट फ़िल्म है ये, मैं सच में बता रहा हूँ, उन्होंने उनको जितना रेंज इसके अंदर पिक्चर में मिला है बहुत अच्छा था। और वो she is basically leading the film शुरू से लेके एंड तक। स्ट्राइक्स जितनी भी की गई हैं, जितने भी पॉलिटिकल डिसीजन इसके अंदर लिए गए हैं, उसके अंदर बहुत सारी पॉलिटिकल डिसीजन का पार्ट है यामी गौतम। एक और चीज़ मैं बता देता हूँ, प्रिया मणि जो है इसके अंदर एक्ट्रेस, उनको आपने जवान में भी देखा होगा, फैमिली मैन में भी प्रिया मणि है। बट देखो, Priya Mani as secretary to the PM जो इसके अंदर दिखा रखा है, भाई साहब उनका जो रोल है स्टार्टिंग से लेके एंड तक, उन्होंने अपना बॉडी लैंग्वेज, उन्होंने डिमीनर, उनका बात करने का ढंग, उनकी साड़ी इतनी प्रॉपरली ड्रेप्ड है। She is the woman in power, like you can feel it, you can feel it, the energy she transfers on the screen to you. मैं बिल्कुल एकदम, मैं जितनी बार भी वो स्क्रीन पे आ रही थी ना Priyamani, I absolutely loved her portrayal of the character. And again prime minister office में ये कैरेक्टर एग्जिस्ट नहीं कर रहा है, फीमेल की जगह शायद कोई मेल काउंटर पार्ट है इनके जो कि ऑब्वियसली एग्जिस्ट कर रहे हैं। तो अब ये देखो, यही है फैक्ट्स और फिक्शन को जैसे मोल्ड किया, because creative choices, the way creative choices are being used in this film is very pleasing लगे। मतलब जो आप देख रहे हो वो आपको अच्छा लगना चाहिए। आपको क्या पता पूरा जो प्रोसेस है वो बहुत बोरिंग हो, और जो जो चीज़ें बोरिंग हैं उनको इंटरेस्टिंग बनाने के लिए, आपका इंटरेस्ट डेवलप करने के लिए चीज़ें चेंज की जाती हैं कि इस सब्जेक्ट को, इस स्टोरी को लोगों तक कैसे पहुंचाऊं सबसे इंटरेस्टिंग और एंटरटेनिंग तरीके से, जो कि इस फिल्म में किया गया है। I absolutely love the first half, I absolutely not love the second half, I almost like the second half because उसमें बहुत सारी पॉलिटिक्स है एंड पॉलिटिक्स से मैं काफी ज़्यादा डिस्कनेक्टेड हूँ। तो जिन लोगों ने article 370 के बारे में सब कुछ पढ़ा है, कौन कौन मिनिस्टर्स इन्वॉल्व थे, कौन कौन Kashmir में सीएम कौन कौन इन्वॉल्व थे, या फिर पाकिस्तान ऑक्यूपाइड Kashmir में से कौन कौन लोग इन्वॉल्व थे, इंडिया से कौन कौन लोग इन्वॉल्व थे। All of that is very political and all these things are मतलब ऐसा constitution, legislative assembly, constitutional assembly, Rajya Sabha, Lok Sabha, all these terms are मतलब अगर जो पॉलिटिक्स को बिल्कुल एकदम ज़बरदस्त अच्छे तरीके से फॉलो कर रहा है उसको ज़बरदस्त मज़े आ जाएंगे। But then there are some things like going to the Kashmir to get the files and records, मैंने उसको फैक्ट चेक नहीं किया है, ठीक है, पर मेरे को वो थोड़ी सी अनबिलीवेबल लगती हैं चीज़ें। मेरे को जो प्लानिंग, प्लॉटिंग, अब देखो, अब ऑब्वियसली प्राइम मिनिस्टर से इतना तो नहीं बुलवा सकते थे, उनसे पूरा ऐसा षड्यंत्र तो नहीं रचवा सकते थे। अब उनके जो basically people are working under him, उन लोगों से सारी बातें होंगी, they are taking care of everything, they are doing all of this. तो प्रियामणि एंड यामी गौतम का जो भी कैरेक्टर है वो most of the heavy lifting कर रहा है इस पिक्चर के अंदर। ऑब्वियसली मतलब जितने भी राज्यसभा के जितने भी सीन्स हैं इसके अंदर वो जो दिखा रखे हैं वो those are those are very accurate and वही एग्जैक्ट डायलॉग्स इन्होंने पिक्चर में यूज़ कर रखे हैं। देयर इज अ स्कैम जिसमें यामी गौतम के पिताजी इन्वॉल्व थे, he was a whistle blower for this scam in Jammu and Kashmir, वो भी रियल इवेंट है। देयर इज अ सीन जिसके अंदर एक, एक इंसान को इसके अंदर uh, गाड़ी के ऊपर बांध दिया जाता है और फिर उसके बाद पूरे गाँव गाँव में घुमाया जा रहा है स्टोन पेल्टर से बचाने के लिए, वो भी एक्चुअल इंस्टेंस है बट उस कॉन्टेक्स्ट में नहीं है, वो कॉन्टेक्स्ट अलग है। अब वो अच्छा है बुरा है वो मुझे नहीं पता, but that is also an actual event. और भी बहुत सारा है इसके अंदर, बुरहान वानी इंसिडेंट्स पूरा का पूरा एज इट इज़ दिखाया गया है and what were the repercussions and what were the consequences of that and what led to what in Kashmir, तो वो सारा दिखा रखा है। अच्छी बात है इसके अंदर ये भी है कि हमेशा से ये रहा है कि उन लोगों की गलती है, ये लोगों ने ये किया, ये लोगों ने ये किया। That is less in this film I would say. It is not one religion versus another religion. ये मेरे को गलत नहीं लगती है देखने देखते टाइम, आप समझो। मतलब अगर ये गलत है तो मुझे गलत नहीं लग रही है, मेरे जैसे बेवकूफ़ इंसान को ये गलत नहीं लग रही। अगर कोई बहुत ही ज़्यादा समझदार और बहुत ज़्यादा पढ़ा लिखा और बहुत ही ज़्यादा एजुकेटेड इंसान है जिसने इस चीज़ को पूरा फॉलो किया, वो नीचे एक बार कमेंट में मेरे को बताओ कि अगर आपको कुछ गलत लगा है इसके अंदर वो बताओ। नीचे अगर आपको इसमें कुछ भी गलत नहीं लगा, बिल्कुल एकदम सही लगा इस पिक्चर में, अब मेरे को वो बताओ। इसके अंदर मेरे को एक चीज़, एक छोटी सी चीज़ बस वही कंप्लेंट है कि भाई बस हो गया है ना अभी। अगेन मैं हर वीडियो में ये बोल रहा हूँ कि कितना हम इस नैरेटिव को एक्सप्लॉइट करेंगे, कितना हम इन्हीं चीज़ों को बार बार उठा के लेके आएंगे और बार बार बोलेंगे नेशनलिज्म, हाइपर नेशनलिज्म और इस पर पिक्चरें बनाएंगे। There will be a time when the audience will be saturated कि उनको पैटर्न समझ आने लगेगा कि कौन सी चीज़ कब आ रही है, कैसे आ रही है और किस तरह से दिखाई जा रही है। तो वो जब पैटर्न समझेगी पब्लिक तो फिर cinema में जाना बंद कर देगी। मेरे को मतलब है भाई cinema में लोग जाने कितने कम होते जाएंगे, पूरा सेंसरशिप ही चेंज हो रहा है, ओ टी मतलब हमारा ओ टी टी नेटफ्लिक्स प्राइम और जहाँ पे भी जो कंटेंट प्रोड्यूस होता है वो पूरा चेंज हो जाएगा। अगर एक ही पैटर्न पे एक जैसी ही पिक्चरें आती जाएंगी, क्रिएटिव फ्रीडम लूज हो जाएगा, तो भाई कोई भी थिएटर्स में नहीं जाएगा movies को देखने के लिए। मेरा ये पॉइंट है। article 370 एक बहुत ही अच्छी वेल मेड फिल्म है, पर मेरे दिमाग में ये क्वेश्चन क्यों आ रहा है? पॉलिटिकल सिनेरियो, फिल्म को जस्ट एज अ फिल्म अगर जज किया जाए तो it is a very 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 well made film. क्या जबरदस्त पॉलिटिकल ड्रामा है, बहुत ही टाइटली निट है। मैं चाहता हूँ थोड़ी सी और क्रिस्प एडिटिंग होती, थोड़ी सी और छोटी हो जाती ना पिक्चर, तो मजे आ जाते, तो मैं थोड़ा सा कम बोर होता। ऊपर से नाइट वाले शोज देखना थोड़ा सा स्ट्रेसिंग होता है, बट अभी के लिए मैं ऑनेस्टली मैं ये बताना चाहता हूँ कि आपको ये पिक्चर सच में देखनी चाहिए। When it comes to cinema, it is very good cinema. Obviously facts पे बेस्ड पिक्चर है, मुझे कहीं पे भी फील नहीं हुआ कि ये फैक्ट्स को मोल्ड करने की कोशिश कर रही है, जबकि ये फैक्ट्स में चीज़ें ऐड कर रही है, which is a different form where you can obviously boost up an image of anybody. तो वो आपका चॉइस है, आपको अच्छा लगे या ना लगे, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है उससे। आई रियली लाइक इट। एक पिक्चर दुनिया नहीं बदलेगी, ये चीज़ समझ आ जानी चाहिए अब तक। इसके साथ करते हैं इस वीडियो को खत्म। ख्याल रखो अपना, ख्याल रखो अपने परिवार वालों का। बड़ा ही खतरनाक सा वीडियो बना दिया मैंने, है ना, अच्छा लगा मुझे। It is an achievement for me. Video कैसी लगी? वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करते हो जाओ, वीडियो बहुत अच्छी लगी तो सब्सक्राइब करते हो जाना। बाय बाय, ठीक है, सी द नेक्स्ट।